आप सभी को नमस्कार। अब मैं आयु से संबंधित प्रश्न शुरू कर रहा हूं, लेकिन प्रश्न की ओर चलने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को समझना होगा। मैं यहाँ पर लिखा हूं, समझने का प्रयास कीजिएगा। पहले, वर्तमान, बाद, क्या समझना है समझने का प्रयास कीजिए। जैसे किसी व्यक्ति का आयु पाँच वर्ष पहले, समझिएगा, पाँच वर्ष पहले किसी व्यक्ति का आयु बीस वर्ष था, बीस वर्ष था, तो वर्तमान में कितना होगा? अब यहाँ पर आपको समझना होगा, पहले यानी कि छोटा होगा, पहले छोटा होगा, तो पाँच वर्ष पहले बीस साल का था तो वर्तमान में कितना होगा? पच्चीस साल का होगा। ये आपको समझना होगा। अब वर्तमान में किसी का आयु पच्चीस साल है तो पाँच वर्ष बाद कितना हो जाएगा? तीस साल का हो जाएगा। ये आपको समझना होगा। जैसे पाँच वर्ष पहले का आयु बीस साल दिया हुआ है तो वर्तमान का निकालना हो तो क्या करेंगे? पाँच जोड़ना होगा तो वर्तमान का मालूम हो जाएगा। या वर्तमान का आयु पच्चीस साल है तो पाँच वर्ष पहले कितना होगा? पाँच घटाना होगा, यानी कि बीस साल। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना है। किसी का वर्तमान में आयु पच्चीस साल है तो पाँच साल बाद कितना हो जाएगा? ज़्यादा होगा ना, यानी कि पाँच वर्ष ज़्यादा होगा, तीस साल हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर समझिए, अगर किसी व्यक्ति का आयु पाँच वर्ष पहले बीस साल है तो पाँच वर्ष बाद कितना हो जाएगा? यानी कि तीस साल। डायरेक्ट आपको दस जोड़ना होगा। ठीक है, या आप यहाँ पर क्या करेंगे, अगर किसी व्यक्ति का आयु पाँच वर्ष पहले बीस साल है और निकालना है कि पाँच वर्ष बाद कितना होगा, तो सबसे पहले आपको वर्तमान में आना होगा तो पाँच जोड़ना होगा। फिर आप वर्तमान से पाँच वर्ष बाद में जाएंगे तो भी आपको जोड़ना होगा। ये आपको क्लियर करना होगा। ठीक है, अब यहां पर आपको समझना है, पाँच वर्ष बाद का आयु दिया हुआ है तीस वर्ष, तो वर्तमान का आयु कितना होगा? पाँच वर्ष बाद का दिया हुआ है और आपको निकालना है वर्तमान का, तो पाँच घटाना होगा, यानी कि पच्चीस वर्ष। ठीक है, तो इसी तरीके से आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना है। अब चलते हैं प्रश्न की ओर, और ये टाइप वन है, यहाँ पर देख सकते हैं type one, type two, type three, इसी तरीके से बहुत सा टाइप बनेगा। अगर आप सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो सभी टाइप को देखिएगा। सबसे पहले प्रश्न को पढ़िए। स्टार्टिंग का प्रश्न है, ये तो आसान है।
सचिन राहुल से चार वर्ष छोटा है, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात सात अनुपात नौ है। सचिन की वर्तमान आयु कितनी है? बहुत ही आसान है। यहाँ पर कौन कौन है? सचिन और राहुल। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ सचिन और राहुल इस तरीके से, ठीक है। अनुपात दिया हुआ है सात अनुपात नौ, लेकिन बोला क्या है? सचिन राहुल से चार वर्ष छोटा है। सचिन राहुल से चार वर्ष छोटा है। अगर कहीं पर भी छोटा या बड़ा, कम या अधिक बोल रहा है, इसका मतलब अंतर दिया हुआ है। सचिन और राहुल का एज में अंतर कितना है? चार वर्ष है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, ये जो अनुपात दिया हुआ है इसका अंतर आपको लेके चलना है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है सचिन राहुल से चार वर्ष छोटा है, इसका मतलब आयु का अंतर दिया हुआ है। सचिन और राहुल के आयु का अंतर कितना है? चार वर्ष है। तब अनुपात में जो दिया हुआ है उसका अंतर लेके आपको चलना है, ठीक है। तो नौ और सात में अंतर कितना होगा? दो का, ठीक है। दो अंतर में आपको लेना है चार वर्ष, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है चार वर्ष छोटा, उसी को लेके चलना है। दो में चार है तो एक में कितना होगा? दो से चार को डिवाइड कर दीजिए तो आएगा दो। अब इसी दो से आपको एक में निकालना है तो एक में निकाल लिए ना। अब इसी दो से अनुपात में गुना कर दीजिए तो दो सते चौदह, दो नवा अठारह, यानी कि सचिन का आयु कितना है? चौदह वर्ष और राहुल का अठारह वर्ष। अब देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, सोलह वर्ष, अठारह वर्ष, अट्ठाईस वर्ष। तो पूछा किसका है? सचिन की वर्तमान आयु। तो सचिन का तो चौदह है, तो क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। ई ऑप्शन सही है, ई ऑप्शन सही है, तो क्लियर हो चुका होगा। ई ऑप्शन सही है, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि सचिन का चौदह वर्ष आ रहा है। दूसरा नंबर को समझिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। मां और बेटे के उम्र का अनुपात सात अनुपात दस है, यदि इनके उम्रों का योग साठ वर्ष है तो उनके उम्रों के बीच कितना अंतर है? बहुत ही आसान है। तो माँ और बेटा है ना, तो मैं लिख लेता हूं मदर, मदर और सन, ठीक है। अनुपात कितना है? सात अनुपात तीन है। योग दिया हुआ है, माँ और बेटे का उम्र का योग दिया हुआ है साठ, तो आपको क्या करना है, ये योग दिया हुआ है ना, तब आपको अनुपात में जो दिया हुआ है उसका योग लेके चलना है। कैसे लेके चलेंगे समझिएगा।
तो इसका योग करेंगे तो कितना होगा, सात तीन दस, दस में आपको साठ लेके चलना है, क्योंकि माँ और बेटे का आयु का योग कितना है, साठ है, ठीक है। और इधर में अनुपात है उसका योग लेके चलेंगे। तो एक में कितना होगा, दस से डिवाइड कर दीजिए साठ को, तो दस छक साठ, छः आया ना, छः से गुना कर दीजिए इसमें और इसमें, तो दोनों का आयु निकल जाएगा माँ और बेटे का। तो सात छक बयालीस ये माँ का है और छः तिया अठारह ये बेटे का है। लेकिन पूछा है माँ और बेटे यानी कि दोनों के उम्र में कितना अंतर है, तो अंतर कर लीजिए, बयालीस में अठारह घटाइए, तो ऐसा आप लिख लीजिए तो आसान होगा। बयालीस में अठारह घटाना है, एक दहाई दस, बारह हुआ, बारह में आठ घटाएंगे तो आठ चार बारह होता है ना, चार, यहाँ पर बच गया तीन, तीन में से एक तो दो, यानी कि चौबीस। तो माँ और बेटे दोनों के उम्रों में अंतर कितना है, चौबीस साल। देखिए कहाँ पर है, बी ऑप्शन सही है। answer को मिलाते हुए चलेंगे। इसी तरीके से प्रैक्टिस करना है, सॉल्व करने का बहुत तरीका है, लेकिन ये जो तरीका है बहुत ही शानदार और आसान तरीका है। एक व्यक्ति अपने पुत्र से चौबीस वर्ष बड़ा है, दो वर्ष बाद उसकी आयु अपने पुत्र की आयु का दोगुना होगी। पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है? अब यहाँ पर समझना है, एक व्यक्ति है तो उसको मान लेते हैं फादर, क्योंकि उसका बेटा है एक, फादर और सन, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या बोला है, दो वर्ष बाद उसकी आयु अपने पुत्र की आयु की दुगुनी होगी। अब यहाँ पर अनुपात तो दिया हुआ नहीं है, लेकिन जहां पर दो गुना, तीन गुना, चार गुना बोला है, इसका मतलब वो अनुपात ही है, आपको अनुपात में लिख लेना है। तो पिता का दो गुना हो जाएगा दो वर्ष बाद, तो पिता के तरफ दो रखेंगे और पुत्र के तरफ वन रखेंगे, ठीक है। ये दो वर्ष बाद का अनुपात है, ठीक है। अब एक व्यक्ति अपने पुत्र से चौबीस वर्ष बड़ा है, यानी कि जो फादर है वो चौबीस वर्ष बड़ा है, तो बड़ा है या कम है, अधिक है, छोटा है, इसका मतलब क्या है, आयु का अंतर है। तब आपको इसका अंतर लेके चलना है। कितना होगा, दो और एक में अंतर एक ही होगा, और जो कि हम लोग एक में ही निकालते हैं। तो यहाँ पर समझिएगा, चौबीस वर्ष बड़ा है तो यहाँ पर आपको चौबीस लेना है, यानी कि दोनों के आयु के बीच में अंतर चौबीस है, तो इसका अंतर एक आया ना, तो एक अंतर में चौबीस, इस तरीके से आपको लिखना है, प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो एक अंतर में आ गया तो अब डायरेक्ट आप चौबीस से इसमें गुना कर दीजिए, तो कितना हो जाएगा, चौबीस दूना अड़तालीस होता है, तो ये इधर में फादर का है और चौबीस एकम चौबीस इधर में बेटा का है, ठीक है। लेकिन अब आपको समझना है ये दो वर्ष बाद का है, दो वर्ष बाद का है, तब आपको निकालना है वर्तमान का। वर्तमान में यानी कि बाद से वर्तमान में जाना है तो घटाना होगा, ये मैं पहले ही आप लोगों को बता चुका हूँ। दो साल घटाइए तो बेटा का कितना हो जाएगा, बाईस। इसमें घटाने की जरूरत नहीं है क्योंकि बेटा का पूछा है। पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है, बाईस वर्ष, ठीक है। तो क्लियर हो चुका होगा। यहाँ पर देखिए डी ऑप्शन सही है, answer को मिलाते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। बाईस वर्ष सही है। चार नंबर में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, सुधा तथा उसके माँ के उम्र का योग तिरसठ वर्ष है। सुधा तथा उसके माँ के उम्र का योग कितना है, तिरसठ वर्ष। चार वर्ष पहले सुधा की माँ की उम्र सुधा के उम्र की चार गुनी थी, तो सुधा की माँ की वर्तमान उम्र क्या है। अब यहाँ पर समझिए कौन कौन है, मदर और सुधा। मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, सुधा के माँ है तो मैं मदर यानी कि एम लिख लेता हूँ, और एक तरफ सुधा। तो क्या बोला है, चार वर्ष पहले सुधा की माँ की उम्र कितना होगा, सुधा के उम्र की चार गुनी। तो माँ के तरफ चार रखेंगे और सुधा के तरफ एक रखेंगे। ये चार वर्ष पहले का अनुपात है, ठीक है। तो यहाँ पर उम्र का योग दिया हुआ है ना, तो अनुपात का योग लेके चलेंगे, यानी कि अच्छा अब ये भी आपको समझना है। देखिए ये जो अनुपात है कब का है, चार वर्ष पहले का, और ये जो योग है वर्तमान का, तो योग भी आपको मालूम होना चाहिए चार वर्ष पहले का ही। तब इसके लिए आपको क्या करना है, तिरसठ में ये वर्तमान का है, दोनों का योग माँ और सुधा का, तो चार वर्ष पहले का योग निकालेंगे। चार वर्ष पहले यानी कि छोटा होगा ना, उम्र कम होगा, तो दोनों का चार चार वर्ष घटा देंगे, यानी कि दोनों का आठ वर्ष घटा देंगे, ठीक है। तो कितना आ रहा है, एक दहाई दस, तेरह, तेरह में से आठ तो पाँच, इधर में पाँच यानी कि पचपन। अब यहाँ पर समझिएगा, ये चार वर्ष पहले का अनुपात है और ये चार वर्ष पहले का योग है, सेम होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसका योग लेके चलेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच, पाँच में कितना लेना है, तो पचपन। ये आपको समझना होगा। एक में कितना आ जाएगा, पाँच से डिवाइड, पाँच से डिवाइड करिए तो ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह आ गया ना, ग्यारह से गुना करेंगे इसमें और इसमें तो कितना हो जाएगा, ग्यारह चौके चौवालीस, ये आ गया माँ का और सुधा का ग्यारह एकम ग्यारह। लेकिन चार वर्ष पहले का है, चार वर्ष पहले का है तो वर्तमान में जाने के लिए आप क्या करेंगे, चार जोड़ेंगे तो माँ का कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा और सुधा का कितना हो जाएगा, ग्यारह में चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा पंद्रह। देख लीजिए पंद्रह वर्ष कहाँ पर है, लेकिन पूछा किसका है, तो सुधा की माँ की वर्तमान उम्र क्या है, अड़तालीस वर्ष है। तो देखिए अड़तालीस वर्ष कहाँ है, बी ऑप्शन सही है। अब चलते हैं answer को मिलाते हुए, बी ऑप्शन सही है अड़तालीस वर्ष। इसी तरीके से प्रैक्टिस करिए और कहीं पर डाउट हो तो जरूर बताइएगा। तीन व्यक्तियों की औसत आयु तैंतीस वर्ष है, अगर उनकी आयु दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में हो तो उनमें से सबसे बड़े की आयु कितने वर्ष होगी। बहुत ही आसान है। देखिए ये जो तैंतीस वर्ष है ना, औसत आयु है तीन व्यक्ति का। अगर औसत को तीन से गुना कर देंगे तो तीनों का योग निकल जाएगा, तीनों व्यक्तियों का आयु का योग यानी कि निन्यानवे, ये आपको समझना होगा, ठीक है। और तीन व्यक्ति है, उसका अनुपात कितना है, दो अनुपात तीन अनुपात चार, मैं लिख लेता हूं दो अनुपात तीन अनुपात चार, ठीक है। और तीनों का योग कितना है, निन्यानवे है, तो ये इसका योग लेके चलेंगे, ठीक है। योग लेके चलेंगे तो कितना हो जाएगा, चार तीन सात, सात दो नौ, नौ में आपको कितना लेना है, तीनों का आयु का योग निन्यानवे है तो निन्यानवे लेके चलना है। एक में आपको निकालना है तो नौ से निन्यानवे को डिवाइड करेंगे तो ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह से इसमें आप गुना कर देंगे तो सभी का आयु निकल जाएगा। लेकिन पूछा है, क्या पूछा है, तो उनमें से सबसे बड़े की आयु कितने वर्ष होगी, तो सबसे बड़ा जो अनुपात में सबसे बड़ा संख्या है वही सबसे बड़े की आयु होगी। तो सिर्फ और सिर्फ आप बड़े की आयु निकाल दीजिए तो ग्यारह चौके चौवालीस हो जाएगा, इसमें ग्यारह से गुना करने पर, ठीक है, तो चौवालीस वर्ष। देखिए सी ऑप्शन सही है। इसी तरह का प्रश्न पूछा जाता है। answer को मिलाते हुए चलते हैं, सी answer यानी कि चौवालीस वर्ष सही है। छह नंबर में स्त्री तथा लड़की की आयु का अनुपात पाँच अनु चार अनुपात पाँच है तथा उनके आयु का योग इक्यासी साल है। नौ साल के बाद उनकी आयु का अनुपात होगा। स्त्री, तो मैं यहाँ पर डब्लू लिख लेता हूँ, वोमेन, वुमेन और एक लड़की यानी कि गर्ल, ठीक है, उसका अनुपात कितना है तो चार अनुपात पाँच है, ठीक है, तथा उनके आयु का योग दिया हुआ है, ठीक ना, योग, तो इसका योग लेके चलेंगे, योग लेके चलते हैं, पाँच चार नौ, नौ में कितना लेके चलेंगे इक्यासी, एक में कितना हो जाएगा तो नौ से इक्यासी को डिवाइड करेंगे, नौ नवा इक्यासी, नौ आया, अब नौ से इसमें गुना करेंगे तो दोनों का आयु निकल जाएगा, नौ चौके छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस। लेकिन ये कब का आया है ये आपको समझना है, ये वर्तमान का आया है, लेकिन आपसे पूछा है नौ साल के बाद उनकी आयु का अनुपात होगा, नौ साल के बाद, नौ साल के बाद ज़्यादा होगा ना, तो जोड़ दीजिए दोनों में, इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पैंतालीस, और इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चौवन। दोनों का अनुपात पूछा है ना, तो आप अनुपात निकाल लीजिए, यानी कि आप काट दीजिए जो कट रहा है। तो यहाँ पर देखिएगा नौ से काटिए, नौ पचे पैंतालीस, नौ छक चौवन, ये आ गया दोनों का अनुपात, ठीक है, क्लियर है ना। देख लीजिए पाँच अनुपात छः, पाँच अनुपात छः, यानी कि सी ऑप्शन सही है। चलते हैं answer को मिलाते हुए, सी ऑप्शन सही है, राइट है। अब चलते हैं सात नंबर में, इसमें क्या पूछा है, ये तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए कलम और कॉपी का भी जरूरत नहीं पड़ेगा। अरुण, समझिएगा, अरुण भूषण से उतना ही छोटा है जितना वह अनिल से बड़ा है। यदि भूषण और अनिल की आयु का योग अंठावन वर्ष है तो अरुण की आयु होगी। देखिए सबसे पहले प्रश्न को समझ लीजिए, ये दोनों का देखिए भूषण और अनिल का आयु का योग दिया हुआ है और पहला व्यक्ति का पूछा है, है ना, तो कितना हो जाएगा, सिर्फ सिर्फ आपको क्या करना है, योग जो दिया हुआ है अनिल भूषण और अनिल का योग जो दिया हुआ है उसको सिर्फ आपको दो से डिवाइड कर देना है तो अरुण का निकल जाएगा। लेकिन प्रश्न इसी तरह का होना चाहिए, प्रश्न को आप पढ़ के समझ लीजिए। अगर कहीं पर भी इस तरह का प्रश्न आता है तो भूषण और अनिल का योग है ना, तो योग दिया हुआ रहेगा ये दोनों का, और पहला व्यक्ति का निकालना होगा, तो पहला व्यक्ति का आप निकाल सकते हैं। क्या करेंगे, दोनों का योग को दो से डिवाइड करके, तो कितना आएगा, दो दूना चार, एक बच गया दो नौ अठारह, उनतीस वर्ष। देखिए बी ऑप्शन सही है, वेरी सिंपल था, बिना कलम कॉपी यूज किए इसका answer बता सकते थे। चलते हैं answer को मिलाते हुए, बी ऑप्शन सही है।
आठ नंबर में यहाँ पर देखिए, ए और बी की वर्तमान आयु का योग 110 वर्ष है। 20 वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात तीन था, तो ए की वर्तमान आयु क्या होगी? 20 वर्ष पहले का अनुपात दिया हुआ है, किसका? ए और बी का। मैं लिख लेता हूं, ए बी कितना है? चार अनुपात तीन, चार अनुपात तीन, बीस साल पहले का। अब यहाँ पर योग जो दिया हुआ है वर्तमान का है, तो योग आपको मालूम करना है 20 साल पहले का। तो 20 साल पहले क्या होगा? आयु कम होगा ना, तो दोनों का 20-20 साल घटा दीजिए, यानी कि 40 साल। ये जो वर्तमान का योग दिया हुआ है ना, उसमें आपको क्या करना है, दोनों का 20-20 साल यानी कि 40 साल घटा देंगे तो 20 साल पहले का योग मालूम हो जाएगा, क्योंकि 20 साल पहले का अनुपात मालूम है। ठीक है, तो कितना हो जाएगा घटाने पर जीरो और यहाँ पर सात आ जाएगा। अब क्या करना है, ये दोनों का योग है तो अनुपात का योग लेके चलना है। चार तीन कितना होगा, सात, चार तीन सात होगा, सात में कितना लेके चलेंगे तो ये जो योग दिया हुआ है यानी कि सत्तर, तो एक में कितना होगा, सात से डिवाइड करिए, दस सते सत्तर, दस से इसमें गुना कर दीजिए तो बीस साल पहले का आयु मालूम हो जाएगा। तो ये हो जाएगा दस चौके चालीस और दस तिया तीस। लेकिन क्या पूछा है, तो ए की वर्तमान आयु ए का निकालना है, है ना, ए का वर्तमान आयु निकालना है। तो ये 20 साल पहले का है तो वर्तमान में कितना होगा, 20 ज़्यादा होगा, 20 जोड़ना होगा, तो ए का आयु में 20 जोड़ दीजिए, इसमें 20 जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा 60, यानी कि ए की वर्तमान आयु कितना है 60 वर्ष। देखिए कहाँ पर है, डी ऑप्शन सही है। चलते हैं answer को मिलाते हुए, डी ऑप्शन सही है, 60 वर्ष सही है। अगला प्रश्न 19 नंबर, 10 साल पहले बी की उम्र सी की उम्र की 10 गुनी थी। 10 साल पहले की बात हो रहा है। यदि उनके वर्तमान उम्र का अनुपात चार अनुपात एक है तो बी का वर्तमान, बी की वर्तमान उम्र क्या है। अब यहाँ पर अनुपात दो ठो है, एक तो गुना में लिखा हुआ है उसको आप अनुपात में लिख सकते हैं और एक वर्तमान का अनुपात दिया हुआ है, तब कैसे सॉल्व करेंगे। जब आयु में दो अनुपात दिया हुआ रहेगा उसको आप कैसे सॉल्व करेंगे समझने का प्रयास कीजिए। और अगला जो वीडियो होगा टाइप टू होगा, उसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न को सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले समझिए, दस साल पहले बी की उम्र सी की उम्र की दस गुनी थी, तो यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले बी सी, दस साल पहले बी की उम्र सी की उम्र की दस गुनी थी, बी का दस गुना, तो बी के तरफ दस रखेंगे और सी के तरफ एक रखेंगे, ठीक है। ये दस साल पहले का उम्र है, ठीक है। अब वर्तमान का अनुपात कितना है, चार अनुपात एक है। सॉल्व करने का तरीका क्या है, इसका अंतर देखना है और इसका अंतर देखना है कि बराबर आता है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए इसका अंतर छः आ रहा है, इसका अंतर जीरो आ रहा है, तो बराबर नहीं है, समान नहीं है। तब समान करना है, समान करने के लिए क्या करते हैं देखिए समझिएगा, इसका अंतर को इसमें गुना करेंगे और इसका अंतर को इसमें गुना करेंगे, समझिएगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसका अंतर कितना है, तीन है, तो तीन इसमें गुना करेंगे, इसका अंतर कितना है नौ, तो इसमें गुना करेंगे, ठीक है, इसमें नौ से गुना करेंगे। एक बार मैं फिर से लिख लेता हूं, तो यहाँ पर तीस हो जाएगा, तीन एक, यहाँ पर तीन एकम तीन होगा, नौ चौके छत्तीस होगा और नौ एकम नौ होगा। अब एक चीज याद रखिएगा, ये जो पहले वाला अनुपात है ये दस साल पहले का है, तो बगल में आप दस लिख लीजिए। ये वर्तमान का है तो इसके बगल में आप जीरो लिख लीजिए, वर्तमान के बगल में जीरो, और दस साल पहले या बाद रहेगा उसके सामने जितना रहेगा उतना लिख लेना है। ये दस साल पहले का है तो बगल में दस लिख लेना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने क्या बोला था कि इसका अंतर और इसका अंतर समान होना चाहिए, तो यहाँ पर देखिए समान है। अगर छत्तीस में तीस घटाएंगे तो छः बचेगा, नौ में तीन घटाएंगे तो छः बचेगा, तो उसी छः को लेके चलना है। छः में कितना लेके चलेंगे तो इसको जोड़ के जो बगल में आप लिखे हैं जोड़ के, तो कितना हो जाएगा, दस ही होगा ना। छः में दस है तो एक में कितना होगा, यानी कि दस बटे छः होगा। किसका निकालना है अब ये आपको समझना है। तो बी की वर्तमान उम्र है, बी का निकालना है, बी का इधर में है ना, बी का कहाँ पर है ये आपको समझना होगा। हाँ, फर्स्ट में बी का है, लास्ट में सी का है। तो यहाँ पर देखिए वर्तमान जो हम लोग चेंज किए हैं, बराबर करने के चलते जो हम लोग बराबर किए हैं वहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर देखना है, ठीक है। तो बी का वर्तमान में, ये तो 10 साल पहले का है, वर्तमान वाला में गुना आपको करना है। तो वर्तमान में बी का कितना है, 36 है, है ना, 36। तो 36 में आपको इससे गुना कर देना है। तो गुना कर दीजिए दस बटे छः, तो छः छक छत्तीस और दस छक साठ आ गया ना, यानी कि बी का उम्र कितना है तो 60 वर्ष है। सी ऑप्शन सही है। बहुत सा तरीका है, अगर किन्हीं को डाउट हो, अगर समझने में प्रॉब्लम हो तो बताइएगा, मैं बहुत तरीके से बता सकता हूं, लेकिन ये जो तरीका है ना बहुत ही आसान तरीका है, इस तरीका को सीखने का प्रयास करिए। तो देखते हैं answer को मिला लेते हैं, 60 वर्ष आया था तो सही है।